सोरी दोस्तों लेकिन सबका मूड खराब होने वाला है रोमरेंस को हो चुका है कॉविड और वो कॉविड पॉजिटिव आ चुके हैं अपने मैच के दिन ही रोमरेंस वसिस ब्रोक लेसन आज डेवान पर होने वाला था लेकिन रोमरेंस को हो चुका है करोना एंड डबली डबली ने हमें एक दो गंटे पहले बता दिया था कि रोमरेंस को करोना हो गया और यंड वो day one पर compete नहीं करेंगे bro klesner के अगेंस लेकिन यहां पर bro klesner आज day one पर लडने वाले हैं उसकी भी बात करते हैं लेकिन रोमरेंस हमें कुछ दिन के लिए WWE से दूर होते हुए दिखने वाले हैं जो की ना wrestling के लिए अच्छा है ना WWE के लिए अच्छा है ना Romarens के fans के लिए अच्छा है ना ही Brock Lesnar के fans के लिए अच्छा है क्योंकि कहीं ना कहीं Brock Lesnar के fans भी Romarens and Brock Lesnar का match देखना चाहते थे but yes guys most probably Romarens versus Brock Lesnar होगा but हो सकता है इस बार वो Royal Rumble पर confirm नहीं है लेकिन मुझे लग रहा है so हम जल्दी जल्दी hope करते हैं कि Romarens जल्दी जल्दी ठीक हो जाए और वापिस आजाए WWE में क्योंकि हाँ उनको देखना चाहते हैं लेकिन Brock Lesnar का क्या हुआ उनको डाल दिया गया है वन ये वाला मैच लेकिन याज़ जब ये मैच स्टार्ट होगा मैं जरूर इस पर वीडियो बनाने वाला हूँ and गाईज लेट सी Brock Lesnar जीतने वाले हैं या फिस Seth Rollins या फिर Biggie रिटेन करने वाले हैं अपनी चैंप्शिप and गाईज ऐसा ही चलता रहा चैंपियन की रेस में है and एक मैच और हो चुका है Drew McIntyre vs Matt Cadmos and इसमें Drew McIntyre ने ही जीतना रहा and वही जीते हैं so ऐस अब WWE Championship पे लिए मैच final main event रखा गया होगा विल याज वीडियो आ जाएगी and गाईज अगर यहां तक आगए हो subscribe आर दो चैनल को notification bell जरूर अन कर देना and like तो आप मारी देते हो question पूचलो comments में my name is Soheel, bye bye